दोस्तों, एक कहावत है कि कुछ लोग मुंह में चांदी का चम्मच लेकर पैदा होते हैं और कुछ ऐसे भी होते हैं जिन्हें खुद को साबित करने और अपनी मंजिल तक पहुंचने के लिए बहुत ही मशक्क़त करनी पड़ती है। दोस्तों, सुकाम के फाउंडर KunwerSachdeva जी की गिनती उन लोगों में की जाती है जिन्होंने अपनी मेहनत से नाम कमाया है। दोस्तों, किसी ने सोचा नहीं था कि एक पेन बेचने वाला कभी इतनी बड़ी कंपनी खड़ी कर देगा। आज इन्वर्टर बनाने वाली Su-Kam power system limited company दुनिया भर में अपने प्रोडक्ट सेल कर रही है। एक छोटी सी दुकान से शुरू की ये कंपनी आज लगभग तेईस सौ करोड़ रुपए की है। तो चलिए दोस्तों, आज KunwerSachdeva जी की ज़िंदगी को पूरी तरीके से जानते हैं। KunwerSachdeva जी का जन्म सोलह नवंबर उन्नीस सौ बासठ को दिल्ली में मध्यम वर्गीय परिवार में हुआ था और उनके पिता रेलवे में सेक्शन ऑफिसर थे और उनकी मां एक हाउसवाइफ थी। और उस वक्त सेक्शन ऑफिसर की तनख्वाह ज़्यादा नहीं हुआ करती थी, इसी वजह से घर की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी। लेकिन KunwerSachdeva जी ने कभी भी अपनी आर्थिक परिस्थितियों को अपनी सफलता के बीच में आने नहीं दिया और सिर्फ पंद्रह वर्ष की आयु में ही एक महान सफल उद्योजक बन गए। दोस्तों, KunwerSachdeva जी की प्राइमरी तक की पढ़ाई प्राइवेट स्कूल में की और पैसों की कमी के कारण उन्हें सरकारी स्कूल में एडमिशन लेना पड़ा और बारहवीं क्लास पास करने के बाद कुंवर ने मेडिकल का एंट्रेंस एग्ज़ाम पास कर लिया, लेकिन इंटर में उनके सिर्फ उनचास फीसदी नंबर थे, इस वजह से उनका एडमिशन नहीं हो पाया। इसके बाद कुंवर ने फिर से बारहवीं का एग्ज़ाम दिया और इस बार अपने स्कूल में टॉप किया, लेकिन इस बार मेडिकल का एंट्रेंस एग्ज़ाम पास नहीं कर पाए। इसके बाद कुंवर जी को इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन मिल गया। दोस्तों, कुंवर जी का इस कोर्स में कोई इंटरेस्ट नहीं था, फिर भी वो लगे रहे। कॉलेज के दिनों से ही कुंवर जी को पढ़ने का शौक था, यही आदत बाद में उनके काम आई। और पढ़ाई के साथ साथ कुंवर जी ने अपने भाई के साथ घर घर जाकर पेन बेचते थे, इससे वो परिवार की मदद कर पाते थे। और पढ़ाई पूरी करने के बाद कुंवर ने एक केबल कम्युनिकेशन कंपनी के सेल्स डिपार्टमेंट में जॉब कर ली। यहाँ काम करते हुए उन्हें एहसास हुआ कि भारत में बिजनेस करना एक अच्छा कमाई का जरिया साबित हो सकता है। यह बात उन्नीस सौ अट्ठासी की है जब कुंवर जी ने जॉब छोड़ दी और दिल्ली में अपना केबल का बिजनेस शुरू किया, जिसका नाम उन्होंने सुकाम कम्युनिकेशन सिस्टम रखा। दोस्तों, बिजनेस तो खुल गया था, लेकिन कुंवर जी को मैन्युफैक्चर के बारे में कोई समझ नहीं थी। इसके चलते उन्होंने कुछ अच्छे इंजीनियर को अपने यहाँ काम दिया और नए काम के चलते कई लोगों ने उन्हें बेवकूफ़ भी बनाया। लेकिन कुंवर जी समय के साथ कुछ न कुछ सीखते रहे और केबल टीवी का काम भी तेज़ी से चल पड़ा था। कुंवर जी ने देखा कि अब हर घर को केबल कनेक्शन की ज़रूरत है। इसी के साथ कुंवर जी ने टीवी के उपकरण जैसे एम्पलीफायर, मॉड्यूलेटर बनाना शुरू किए। कुंवर जी ने इस दौरान देखा कि भारत में बिजली की समस्या बहुत ज़्यादा है।
दोस्तों, कुंवर जी बताते हैं कि उनके घर का इन्वर्टर भी अक्सर ख़राब हो जाता था। इसे ठीक करवाने के लिए उन्हें मैकेनिक को बार बार बुलाना पड़ता था। एक बार गुस्से में आकर उन्होंने खुद ही इन्वर्टर खोला और देखने लगे कि क्या दिक्कत है। इसके बाद उन्होंने अपने बिजनेस की are and D team को बुलाया और कहा कि अच्छे से देखकर बताओ कि इसमें क्या खराबी है। दोस्तों, तब कुंवर जी को पता चला कि मार्केट में जो भी इन्वर्टर बन रहे हैं उसमें ख़राब मटेरियल लगाया जा रहा है। इसके बाद कुंवर ने खुद इन्वर्टर बनाने की सोची। तब उन्होंने उन्नीस सौ अट्ठासी में सुकाम पावर सिस्टम के नाम से कंपनी खोली और एक और केबल टीवी बिजनेस चल पड़ा था। वहीं कुंवर जी ने दूसरी कंपनी की नींव भी रख दी थी। दोस्तों, कुंवर जी बताते हैं कि उस समय लोगों को नए टेक्नोलॉजी के बारे में बताना और उसे खरीदने के लिए मनाना बेहद ही मुश्किल था। काफ़ी मेहनत के बाद लोगों ने इसे स्वीकार किया और साल दो हज़ार में सुकाम दुनिया की पहली ऐसी कंपनी बन गई जो प्लास्टिक बॉडी वाले इन्वर्टर बनाती थी। प्लास्टिक बॉडी बनाने का आइडिया कुंवर को तब आया जब उनके बेटे को इन्वर्टर से करंट लगा था। दोस्तों, KunwerSachdeva जी का हमेशा से ही यही मानना था कि यदि आप अपने सपने देख सकते हो तो आप उन्हें पूरा भी कर सकते हो और उनकी इसी सोच ने सुकाम को भारत की सबसे बड़ी पावर बैकअप सॉल्यूशन कंपनी बनाया और वे अपने इस भारतीय ब्रांड को वैश्विक स्तर पर प्रसिद्ध करना चाहते थे और ऐसा करने में वे सफल भी हुए। दोस्तों, कुंवर जी उद्योगपति, टेक्नोलॉजी और इनोवेशन के चलते उन्हें बहुत से पुरस्कार मिले, जिसमें मुख्य रूप से भारत सरकार द्वारा दिया गया भारत शिरोमणि और एर्नस्ट एंड यंग का साल के सर्वश्रेष्ठ उद्योगपति अवार्ड शामिल हैं। दोस्तों, आज KunwerSachdeva जी की जीवनी को देखते हुए हम निश्चित तौर पर यह कह सकते हैं कि किसी भी व्यक्ति को सफल होने के लिए डिग्री की ज़रूरत नहीं होती, बस आपका टैलेंट ही आपको सफल आदमी बनाता है। दोस्तों, अंत में यही कहना चाहेंगे कि रात नहीं ख्वाब बदलता है, मंजिल नहीं कारवां बदलता है। जज्बा रखें हरदम जीतने का, क्योंकि किस्मत चाहे बदले या ना बदले, लेकिन वक्त ज़रूर बदलता है। अगर दोस्तों आपको KunwerSachdeva जी की बायोग्राफी पसंद आई हो तो अपने दोस्तों के साथ लाइक, शेयर और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं इसी तरह और भी वीडियोस बनाता रहूँगा। अभी के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। आपका महत्वपूर्ण समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।